आप सभी को पता है कि रिफॉर्म के लिए एनटीए ने एक हाई लेवल कमेटी को बिठाया था और उस हाई लेवल कमेटी का एक ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ट्वीट आया है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन द्वारा ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ट्वीट आया हुआ है। आप देख सकते हो स्क्रीन पर आपके सामने है। यहाँ पर रिफॉर्म के लिए देखो स्टूडेंट्स काफी ये कह रहे हैं कि रीनीट होना चाहिए, ठीक है, एग्जाम द्वारा से होना चाहिए, ठीक है, सेकंड थिंग रिजल्ट द्वारा से आना चाहिए। तो ऐसा है कि ये सजेशन हम एनटी को नहीं पहुंचा सकते, ये गवर्नमेंट को सजेशन नहीं पहुंचा सकते। तो एनटी के रिफॉर्म के लिए क्या हुआ था कि एक हाई लेवल कमेटी को बिठाया गया था और हाई लेवल कमेटी ने ये डिसाइड किया है कि ये जो डिसीजन है, ठीक है, क्या करना चाहिए एनटी को, किस तरह से एग्जाम को किया जाना चाहिए, किन किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए, वो कमेटी ने डिसीजन लिया और स्टूडेंट्स और पेरेंट्स से ये सजेशन मांगा गया है कि आप अपना राय दें कि क्या किया जाना चाहिए, ठीक है। तो देखो आपकी जो पर्टिकुलर रीजन है, आप क्या चाहते हैं उसको लेकर के आप फाइनली एनटी के ऑफिस जो वेबसाइट पर लिंक दिया है, ठीक है, सजेशन का जो लिंक दिया है उस पर आप अपनी जो भी सजेशन है वो सजेशन टाइप करके सेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो एजुकेशन और मिनिस्ट्री की तरफ से ट्विटर हैंडल पर ट्वीट आया हुआ है। यहाँ पर पूरा आप पढ़ सकते हो इसको। एक high level committee chair the doctor K Radhakrishnan, ठीक है, जो कोई इसरो के फॉर्मर चेयरमैन रहे हैं, ठीक है, उन्होंने बताया यहाँ पर। सेकंड थिंग यहाँ पर देख सकते हो, the committee is seeking suggestion, view and ideas from the stakeholder. अब कौन से स्टेक होल्डर्स हैं, particularly students and parents, from June 2027 to July 7 2024। आप 7 जुलाई तक अपने सजेशन को शेयर कर सकते हैं। कैसे करना है, आपको यहाँ पर जो लिंक दिया है आप देख सकते हो, submit submit to suggestion at, ये लिंक दिया है, इस लिंक पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का ओपन होगा, ठीक है। और इस तरह का जैसे ही ओपन होता है, ओपन होने के बाद यहाँ से आप देख सकते हो किन किन चीजों पर आप सजेशन दे सकते हो। Reform in the mechanism of the examination process, जो एग्जामिनेशन प्रोसेस की मैकेनिज्म है उसको, उसके बारे में आप सजेशन दे सकते हो। किन किन चीजों का इंप्रूवमेंट करना है, improvement in data security protocols, ठीक है, and structure and the functioning of the National Testing Agency NTA। इन तीन चीजों पर आप अपनी सजेशन को दे सकते हो, जो कि मांगा गया है 7 जुलाई तक मांगा गया है। आपको कैसे करना है, आपको ऊपर दिख रहा होगा लेफ्ट हैंड साइड में क्लिक here to submit, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने न्यू पेज ओपन होगा और वहां से आप सजेशन को दे सकते हैं, ठीक है। अभी थोड़ा सा नेट स्लो है तो आप सजेशन यहाँ से भी दे सकते हो, ठीक है। सेकंड थिंग मैं आपको बता दूं, देखो ये ओपन हुआ, ओपन होने के बाद आप क्या करेंगे, अपना मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी इस पर डालेंगे। डालने के बाद लॉग इन विद ओटीपी पर क्लिक करेंगे। ईमेल डालेंगे तो आपके ईमेल पर ओटीपी आएगा, मोबाइल नंबर डालेंगे तो उस पर ओटीपी आएगा और डालने के बाद आपको आगे सबमिट करना है। इसमें क्या देना है, आपको अपना नेम देना है, अपनी स्टेट देनी है, ठीक है, और आपको किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वो देना है, ठीक है। सेकंड थिंग आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। दूसरा आपको सजेशन एक बॉक्स मिलेगा नीचे, सजेशन बॉक्स पर जो भी आपकी सजेशन है वो सजेशन देने के बाद उसको सबमिट कर देना है।
मैं चाहूँगा आप एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, जिससे मैं आपकी तरफ से भी अपने एंड से सजेशन एनटीए को दे पाऊँ। आपकी क्या राय है, मैं चाहूँगा कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना। वही देखते हुए जो ज्यादा सजेशंस आप स्टूडेंट्स के आएंगे मैं वही सजेशन एनटीए को फॉरवर्ड करूंगा, ठीक है। देखो कुछ स्टूडेंट्स क्या करेंगे, कुछ स्टूडेंट्स ये करेंगे कि बहुत से स्टूडेंट्स होंगे जो ये बोलेंगे कि एनटीए को बैन किया जाए, ठीक है, एनटीए को हटाया जाए, तो ये सब एंटरटेन नहीं किया जाएगा। अगर आप इस तरह के सजेशन भेजेंगे इस पर तो ये बिल्कुल भी सजेशन एंटरटेन नहीं किया जाएगा। आप सजेशन को भेज सकते हैं कि वो किस तरह से वो एग्जामिनेशन प्रोसेस को कराए, उसकी मैकेनिज्म क्या होनी चाहिए जिससे आगे पेपर की लीक की प्रॉब्लम्स ना आए और बहुत इजीली तरीके से बच्चों की एग्जाम हो जाए। सेकंड थिंग, जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल है जिससे लीकेज वगैरह के paper leak के वगैरह की जो बातें आ रही हैं उसको इम्प्रूवमेंट किस तरीके से किया जाना चाहिए। सेकंड थिंग, एनटीए के स्ट्रक्चर एंड फंक्शनिंग को किस तरह से डेवलप किया जाना चाहिए, ठीक है। तो इन सब चीजों की राय आप इसमें दे सकते हो। तो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए अच्छी खबर है कि आपसे राय मांगी गई है। मैं चाहूंगा आप सभी स्टूडेंट्स सभी काम छोड़ करके इस पर राय जरूर दीजिएगा। देखो एक बड़ा लेवल का एग्जाम होता है, चौबीस पच्चीस लाख बच्चे एग्जाम में बैठ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम आ सकती है, तो आपको ये सब चीज देखनी है। ऐसा नहीं कि एनटीए से बोल दिया जाएगा कि आप एग्जाम नहीं कराओगे, ठीक है। एक बॉडी है, एक एजेंसी है जो कि एग्जाम कंडक्ट कराएगी, लेकिन उसके अंदर के जो लोग हैं उसको हो सकता है चेंज कर दिया जाए, तो ये हो सकता है। लेकिन आप अगर आप ये कहेंगे सजेशन में कि भाई एनटीए को बैन किया जाए, एनटीए को हटाया जाए, तो ये सब कुछ नहीं हो सकता। नाम चेंज हो सकता है, उसके अंदर के लोग चेंज हो सकते हैं, लेकिन एजेंसी वही रहेगी, ठीक है। इस पर आपकी क्या राय है मैं चाहूंगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी हम जो अपडेट आते रहेंगे मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। सेकंड थिंग, जो बच्चा काउंसलिंग कराना चाहता है, ठीक है, वो काउंसलिंग के लिए आप मेरी काउंसलिंग में आ सकते हो। और यहाँ से देख सकते हो कि पेड सर्विस में लास्ट फाइव ईयर से काउंसलिंग बच्चों की करा रहा हूँ। ऑल इंडिया स्टेट दोनों की काउंसलिंग करा रहा हूँ। फुल गाइडेंस आपको स्टेट ऑल इंडिया की मिलेगी। आपकी रैंकिंग वाइज, आपकी रैंक के वाइज आपको किस स्टेट में कॉलेज चाहिए उस, आ, उसको देखते हुए आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है, रैंक टॉप रैंक वाला, वो आपको round wise preference list provide की जाएगी। डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायर्ड है, बॉन्ड्स इन्फॉर्मेशन क्या है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे भरना है काउंसलिंग का, काउंसलिंग कैसे फॉर्म भरना है, डॉक्यूमेंट कौन कौन से अपलोड करने हैं, twenty four into service call and WhatsApp service रहेगी twenty four into seven, last round तक सपोर्ट रहेगा। दो हजार चार सौ निन्यानवे रुपये आपकी फीस स्लॉट है। बहुत कम स्लॉट बचे हुए, तो जिनको भी स्लॉट बुक करना है फटाफट से स्लॉट बुक कर सकते हो। इस नंबर पर आप मेरे को पेमेंट कर दीजिएगा। इस पर पेमेंट करने के बाद इसी WhatsApp नंबर पर पेमेंट का स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिएगा, जिससे मैं अपने ग्रुप में आपको ऐड कर सकूं। देखो जो स्लॉट्स होते हैं ना, वो कुछ मैं लिमिटेड स्लॉट लेता हूँ, ऐसा नहीं कि भर भर के बच्चों को ले लिया और उनकी मैं गाइडेंस भी नहीं दे पा रहा हूँ। बहुत लिमिटेड बच्चों को लेता हूँ और उन लिमिटेड बच्चों में आप सभी स्टूडेंट्स क्या करेंगे, ये स्लॉट बुक कराएंगे और स्लॉट बुक कराने के बाद आपको मैं ले लूंगा, क्योंकि जब ये स्लॉट फाइनल हो जाएंगे मैं उसके बाद किसी बच्चे को अपने स्लॉट में नहीं जगह दूंगा, ठीक है। तो जो भी बच्चा लेना चाहता है फटाफट से स्लॉट बुक कर सकता है, पेमेंट कर सकता है। बाकी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नई अपडेट के साथ। तब।